कहते हैं पिता बनना सौभाग्य की बात होती है, लेकिन क्या पिता बनने में टाइमिंग का भी कोई रोल होता है? वो आप इस खबर से समझ जाएंगे। दरअसल आपने मनोज तिवारी के बारे में तो सुना ही होगा। भोजपुरी सिनेमा में उनका काफी नाम है। दिल्ली की राजनीति में भी वो बीजेपी के अध्यक्ष रहे हैं। और तो और देश विदेश या जनहित का कोई भी मुद्दा हो, वो बड़ी ही बेबाकी और मस्त मौला अंदाज में अपनी बात रखने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन ताज़ा मामले में कुछ ऐसा हो गया जहां सोशल मीडिया पर लोग उन्हें बधाई देने के बजाय बुरी तरह रेलने पर आमादा हैं। पूरी कहानी समझिए। दरअसल इक्यावन साल के हो चुके मनोज तिवारी एक बार फिर से रिंकिया के ही पापा बने हैं। उनकी पत्नी सुरभि तिवारी ने तीसरे बच्चे को जन्म दिया है, जिसकी तस्वीर भी सामने आई है। मनोज तिवारी ने खुद तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि बड़े हर्ष के साथ सूचित करना है कि मेरे घर में लक्ष्मी के बाद सरस्वती का आगमन हुआ है। आज घर में प्यारी सी बिटिया पैदा हुई है, उस पे आप सभी का आशीर्वाद बना रहे। सुरभि मनोज तिवारी। तस्वीर में पत्नी सुरभि के अलावा अस्पताल के पलंग के साथ मनोज तिवारी तो नजर आ रहे हैं, लेकिन लोगों का ध्यान उस हर्ष की ओर गया जो मनोज भैया के चेहरे से शायद नदारद है। फिर क्या था, जिसको बधाई देनी थी दे दी, लेकिन ज्यादातर लोगों ने मनोज तिवारी की रेल बना दी। लोगों ने अपने अपने तर्क देते हुए मनोज तिवारी को जमकर ट्रोल किया। एम जे एफ नाम के एक यूजर ने लिखा कि अब एक और ट्राई मारेगा बेटे के लिए और फिर मीडिया में बैठकर बोलेगा कि दो बच्चों का कानून बनना चाहिए ताकि जनसंख्या नियंत्रण हो। खुद बेटे की खातिर अपनी मशीन रोको मत, लेकिन दूसरों को ज्ञान बताओ। खुद दो बच्चों पर अमल करो, फिर दूसरों को बोलो तो समझ में आता है। सुशांत नाम के यूजर पूछते हैं कि कांग्रेस के कारण हुआ क्या, ये भी लड़का होने तक लगे रहो। रहमान नाम के यूजर लिखते हैं कि बेटा नहीं हुआ दुखद, वैसे बेटियां भी बेटों से कम नहीं हैं। रॉबिन नाम के यूजर लिखते हैं कि एक बार फिर पुत्र की चाह तिवारी जी की अधूरी रह गई। मनोज तिवारी अब अपने साथी रवि किशन को बोलेंगे अभी कोई बिल पेश मत करना। डॉक्टर कैलाश सरन लिखते हैं रवि किशन की तरह ये भी ना बोल दे, इसके लिए कांग्रेस जिम्मेदार है। जिसके जवाब में बिंदास नाम के यूजर लिखते हैं नहीं, यहाँ तो साफ है कि पिछले नौ सालों से मोदी जी की सरकार है, तो फिर उस हिसाब से मोदी जी जिम्मेदार हुए ना। मनजीत हसन लिखते हैं कि नेता है तो अधिक भी अच्छा, बधाई हो तिवारी जी को, शुभकामनाएं, ढेर सारी दुआएं बिटिया की सेहत और उज्जवल भविष्य के लिए। हालांकि आपको बता दें कि इस दौरान सोशल मीडिया पर लोग अगर इस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं तो इसके पीछे की वजह है राज्यसभा में लाया गया एक खास विधेयक जिसमें यूनिफॉर्म सिविल कोड का जिक्र किया जा रहा है। और इसके अलावा भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनसंख्या नियंत्रण के मामले पर या कहें जनसंख्या विस्फोट के मामले पर लाल किले से भाषण दे चुके हैं और शायद यही वजह है कि लोग सोशल मीडिया पर मनोज तिवारी को ट्रोल कर रहे हैं। फिलहाल ये तो थे सोशल मीडिया के रिएक्शन, लेकिन अब इस खबर पर आपका क्या रिएक्शन है, आप नीचे अगर कमेंट सेक्शन में अपनी बात जरूर लिखें। धन्यवाद।
V K news, राष्ट्र के नाम।